सभी को मेरा नमस्कार। एक बार फिर से आपके अपने चैनल Star Educational Hub पर आप सभी का स्वागत है। आज हम कक्षा चौथी की हिंदी की पाठ्य पुस्तक झिलमिल से पाठ ग्यारह रहीम के दोहे दोहा सप्तक पढ़ेंगे और दोहों के सरलार्थ जानेंगे। रहीमन धागा प्रेम का मत तोड़ो चटकाए, टूटे से फिर ना जुड़े जुड़े गांठ पड़ी जाए। यहाँ पर रहीम जी पहले दोहे में कहते हैं कि हमें प्रेम के धागे को चटका कर नहीं तोड़ना चाहिए। अगर यह एक बार टूट जाता है तो दोबारा नहीं जुड़ता और अगर जुड़ भी जाए तो इसमें गांठ पड़ जाती है। रहीमन धागा प्रेम का मत तोड़ो चटकाए। रहीमन, यहाँ पर रहीम जी कहते हैं कि प्रेम का धागा चटका कर मत तोड़ो, टूटे से फिर ना जुड़े। अगर यह टूट जाता है तो दोबारा नहीं जुड़ता और जुड़े गांठ पड़ी जाए, अगर जुड़ भी जाता है तो उसमें गांठ पड़ जाती है। दूसरा दोहा है, जे गरीब सो हित करे धनी रहीम वे लोग, कहा सुदामा बापुरो कृष्ण मिताई जोग। दूसरे दोहे में रहीम जी कहते हैं कि जो लोग गरीब की भलाई करते हैं, जे गरीब सो हित करे, जो लोग गरीब की भलाई करते हैं, धनी रहीम वे लोग, वे ही लोग धनी होते हैं। कहा सुदामा बापुरो कृष्ण मिताई जोग। जैसे गरीब सुदामा और कृष्ण की मित्रता का संयोग है। जे गरीब सो हित करे धनी रहीम वे लोग। रहीम जी कहते हैं कि वे लोग धनी हैं जो गरीब की भलाई करते हैं। जैसे गरीब सुदामा और कृष्ण की मित्रता का संयोग। तीसरा दोहा, रहीमन देख बड़ेन को लघु न दीजे डारी, जहाँ काम आवे सुई कहा करे तलवारी। तीसरे दोहे में रहीम जी कहते हैं कि बड़े को देखकर छोटे का त्याग नहीं करना चाहिए, क्योंकि जहाँ सुई काम आती है वहाँ तलवार कुछ नहीं कर सकती। रहीमन देख बड़ेन को, रहीम जी कहते हैं कि बड़े को देखकर लघु न दीजे डारी। लघु मीन्स छोटे और डारी मीन्स छोड़ना, त्यागना। छोटे को त्यागना नहीं चाहिए। जहाँ काम आवे सुई, क्योंकि जहाँ पर सुई काम आती है, कहा करे तलवारी, वहाँ पर तलवार कुछ नहीं कर सकती। ऐसी बानी बोलिए मन का आपा खोए, औरन को शीतल करे आपहु शीतल होए। रहीम जी कहते हैं, मनुष्य को ऐसी मीठी वाणी बोलनी चाहिए जो मन को अच्छी लगती हो। ऐसी मीठी वाणी दूसरों को तो शीतल करती ही है, इससे अपना मन भी शीतल हो जाता है। ऐसी वाणी बोलिए कि हमें ऐसी मीठी वाणी बोलनी चाहिए, मन का आपा खोए, जो सभी के मन को अच्छी लगे, औरन को शीतल करे। और यह मीठी वाणी औरों को तो शीतल करती ही है, आप हो शीतल होए, अपने मन में भी शीतलता हो जाती है। दोहा पाँच, वे रहीम नर धन्य हैं पर उपकारी अंग, बाटन वारे को लगे जो मेहंदी के रंग। पांचवें दोहे में रहीम जी कहते हैं कि वे लोग धन्य हैं जो दूसरों की भलाई करने वाले के साथ रहते हैं, उन्हें उसी तरह लाभ मिलता है जैसे बांटने वाले को मेहंदी का रंग लग जाता है। वे रहीम नर धन्य हैं। रहीम जी कहते हैं कि वे लोग धन्य हैं पर उपकारी अंग, जो भलाई करने वालों के साथ रहते हैं। बाटन वारे को लगे, जैसे कि बांटने वाले को लग जाता है जो मेहंदी के रंग, मेहंदी के रंग जैसा। यानी कि वे लोग धन्य हैं जो दूसरों की भलाई करने वालों के साथ रहते हैं, उन्हें उसी तरह लाभ मिलता है जैसे बांटने वाले को मेहंदी का रंग लग जाता है। तरुवर फल नहीं खात है, सरवर पीह न पान। कही रहीम पर काज हित, संपत्ति सच ही सुजान। इस दोहे में रहीम जी कहते हैं कि वृक्ष कभी भी अपना फल नहीं खाता, तालाब कभी भी अपना पानी नहीं पीता। ठीक वैसे ही सज्जन दूसरों की भलाई के लिए संपत्ति को इकट्ठे करते हैं।
तरवर फल नहीं खात है, तरवर यानी कि पेड़, पेड़ अपने फल नहीं खाते हैं। सरवर पीहि न पान, और तालाब कभी भी अपना पानी स्वयं नहीं पीते हैं। कही रहीम पर काज हित संपत्ति संची सुजान, और आगे रहीम जी कहते हैं कि ठीक वैसे ही वृक्ष और तालाब की तरह ही सज्जन भी दूसरों की भलाई के लिए धन इकट्ठा करते हैं। दोनों रहीमन एक से जब लो बोलत नाही, जान परत है काक पिक ऋतु बसंत के माही। इस दोहे में रहीम जी कहते हैं कि कौवा और कोयल जब तक नहीं बोलते तब तक एक जैसे दिखते हैं, परंतु बसंत ऋतु में जब दोनों बोलते हैं तब पता चलता है कि कौवा कौन है और कोयल कौन है। रहीमन दोनों एक से जबलो बोलत नाही। रहीम जी कहते हैं कि दोनों एक जैसे होते हैं जब तक वे बोलते नहीं हैं। जान परत है काक पीक, और ये कौवा है और ये कोयल है, ये तभी जान पड़ता है जब ऋतु बसंत के माही, बसंत ऋतु में जब दोनों बोलते हैं। तो इसका सरलार्थ कैसे लिखेंगे? रहीम जी कहते हैं कि कौवा और कोयल जब तक नहीं बोलते हैं, जब तक हमें उनका पता नहीं चलता, वे एक जैसे दिखते हैं। और जैसे ही बसंत ऋतु में दोनों बोलते हैं तब पता चलता है कि कौवा कौन सा है और कोयल कौन सी है। तो प्यारे बच्चों, आज के लिए हमने रहीम के दोहे पढ़े जो कि बहुत ही सुंदर हैं और इनका सरलार्थ याद करके आप अच्छे से समझते हुए इनको बार-बार पढ़िए और अपनी कॉपी में सुंदर सुंदर लिखाई में इनका सरलार्थ लिखें।